यहलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूं आप लोग ठीक होंगे तो मैरा दीपा को मैं सभाकत करता हूं आपका आपके पैस चैनल दीपाइलोगी क्लाशेज एंड जोब्स टेलेन में विजोस्तों आज किस वीडियो इम बात करेंगे एसेशन णर्फ सर्फ एसोशेट वीडियो को मिस ना कर सकें तो चली वीडियो स्टाट केत वेबसाइट पर आ सकते हैं तो लिंक है amity.edu oblique carrier जैसे आपकी लिंक जो है वो Google में पेस्ट करेंगे तो आपको directly इस ट्रैप का interface देखने को मिलेगा और लिंक मैं आपको description box में भी जो है वो provide करा दूँगा तो चलिए इसमें देखते हैं देखिए अमिति उनिवस्टी में यहाँ पर कैजस में आपको जाना है कैजस में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर different different positions जो है वो mention कर रहा है अमिति उनिवस्टी में ज़रे faculty research position तो अगर आपको faculty research position के apply करना है और apply eligible है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं दूसरा academic administrative position के लिए यहाँ पी vacancies क आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है इसका पूरा एक नए window open होगा और इस window में आप देख सकते हैं यहाँ पर कि application information पूरा आपको यहाँ पर इस टैप का interface देखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर आप apply करना चाहते हैं तो पूरा यहाँ पर जो चीज हैं आप यहाँ पर apply क करना सकते हैं यहाँ पर जो टैड साइनस स्नाइब करने अपको अ का सकते हैं यहाँ पर जेख सकते हैं से स्थार आपको देखने को मिल ला नया है इतार कि हmore 13 जो है अमिधीघे कैंप से हमें से में हैं डिसत्रेंट सि टेट्स में आप आप ये देख सकते हैं तो अब जिस भी अपना से में आप करना चाहते हैं तो आप उसके लिए आ पछे कर ना चाहते हैं तो आप से आप सिस्वें के आप वह हम और तो आ इसके बाद आपको यहां पर आपको अपना जो भी आपका पीशडियर डिग्री ए चाहे वोट नीम चाहे बाइए कमिस्टी में जाए बायो इंफर्मेटिक्स में वह आपको चूस करना है और यह जो पोस्ट यह फुल टाइम जोब हैं यहां पर अलएदे इनों ने मैंसन है यहां पर ठीक है तो फुल टाइम के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके बाद आपको यहां पर प्रसनल इंफर्मेशन आपको यहां फिल करना पड़ेगा इसके बाद आपको यहां पर अपर प्रफेस्टनल क्वालिफिकेशन जैसे 12th graduate के जो भी आपके मार्क सीट में जो भी आपको बूर्ड है आपका जो भी पासिंग यह है डिवीजन वह समयशन करना पड़ेगा इसके पूराबव आपके बाद पीजी डिग्री होना चाहिए और पीजी डिग्री आप एलेमन सब्जेक्ट में होना चाहिए और आपको यहां पर इसके लावर एंफिल पीज्डी यहां पर यहां मेंडेटी नहीं रखा हुआ प्या यहां पर देखेंगे तो यहां पर प्पोस डौक्टोरल आपने अगर किया है कहीं से तो आप उसका डीटेल भी दे सकते कि यह सारे जो पॉइंट्स गोण टॉक्तोरा अगर यह आपके पास है तो आप इसके लिए अपको प्रिफरेंस दिया जाएगा यहाँ लेकिन कोई mandatory यहाँ पर साइन यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है तो अगर आपका कोई भी experience है अगर आपने कहीं teaching की है चाहिए academic में हो चाहिए non academic में अगर आपका कोई भी experience है तो आप वो भी यहाँ पर fill up कर सकते हैं इसके लाँ अगर आपको भी fellowship अचीव हुई या आपने कोई international या national fellowship आपके पास है तब भी आप जो यहाँ पर जो है आपके पेपर हैं research article है तो आप यहाँ पर जो अपना और्किट आईडी दे सकते हैं एच इंडेक्स दे सकते हैं web science का scopus का और जो आपका क्यूमुलेटी इंपर फेक्टर अब तक हुआ है चाहिए जितने पेपर्स आपके मिला के वह भी आप फिलब कर सकते हैं इसके आप आपको नमबर पब्लिकेशन सब्सक्राइब करने प्रीश परफिल्स पेपर पप्लिश टोटल एच पर यूजिस के लिस्स एए वैश इंग्यूबर श्कॉलर स्कॉपर्स ऐसे परफिल पबिश इन लास्ट इयर वह भी आप यह में कर रखें और आपके पेपर लास्ट से रहा है कितने लोगों है आपकोई आप एक कर सकते हैं Teil इसके लाभ इक लास्ट हेउं में किसा और उसक्तिक इसके लगा आपका रिसर्च गाइडेंस लाज त्री यर में तब भी आप दे सकते हैं यह आल्मूस उनके लिए जो असोसीट प्रोफेसर या प्रोफेसर के लिए करना चाहते हैं तो उनके लिए जो यह कॉलम रहेगा इसके लागा आपने कोई बूक में कोई चैप्टल है आप आप यहां परेoff का इसका डेटेल दे सकते हैं इस बीस नंबर दे सकते हैं और भी ट्र松 में तब्सकंट क्रोफेसर जयो सब्सक्राइब कर दो हाँ आपने कराया और या स्टेंस और कन इसको ल Kenneth जानते टो आउपर एसका नेम डिजिंगनेशन डिपार्टमन्न कैमपस भी लिख सकते हैं or आप आपने इससे पहले कभी अमिती में इंटेव्यू दिया है तब भी आप यहां पर कांपस में किया है और आपको जॉब आफर हुई है कि जॉइन किया कि नहीं किया वह सारा चीज यहां पर देख सकते हैं इसके लाब आपको फोटो अप्लोड करना और रेज्यूम अपना अप के liए आप जो है प्लाइ कर सकते हैं उसका भी eine form जो है यहां मेर्सं करता है तो आप इस form को भी अपना में कर सकते हैं इसके लिए करना भी difference नहीं है form fill up करने में non academic positions में भी आप जो apply कर सकते हैं तो आप पर देख सकते हैं जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको आप सारी position जो देखने को मिलेंगी कौन कौन सी position जो वह available है ठीक है तो यह सब कुछ चीजे थी तो अगर आप इस पर इंटेस्टेट आप इस फर्म को ज़रूर फिल अप करिए क्योंकि अमिती उनिवस्टी एक लाइक टॉप रैंक प्राइविट इनिवस्टी है तो अगर आपको यहां पर कोई कि अगर आप eligibility criteria को अगर फिल फिल कर रहे हैं तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा या वीडियो से लेटर कोई doubt है तो अब आप मुझे comment section बता सकते हैं तो चली मिलते हमारे अगले वीडियो म तिल देन टेक केर बाई बाई